Hello students, my name is Naveen and welcome back to our YouTube channel Code Guru. तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि Static Function C plus plus में क्या होते हैं, Static Function और non-static function में क्या-क्या डिफरेंस है, और उसके बाद आगे चलकर हम एक कोड लिखेंगे जहाँ पे हम Static Function का यूज करेंगे। तो अभी सबसे पहले हम जानते हैं कि स्टैटिक और non-static function में क्या-क्या डिफरेंस है। तो सबसे पहला जो डिफरेंस है कि जो मेरे पास non-static function होते हैं, जो कि डिफॉल्ट फंक्शन रहते हैं, they all are non-static function. तो non-static function मेरे पास अगर किसी कोड में है, वो स्टैटिक मेंबर और non-static मेंबर दोनों को ही एक्सेस कर सकता है। लेकिन अगर मैं Static Function बनाता हूं तो Static Function के साथ मैं सिर्फ और सिर्फ स्टैटिक मेंबर, स्टैटिक वेरिएबल को ही एक्सेस कर सकता हूं, मैं वहां पे non-static मेंबर को नहीं एक्सेस कर सकता। उसके बाद नॉन स्टैटिक जो फंक्शन है उसको अगर मुझे कॉल करना है क्लास के बाहर, तो वो कैसे कॉल होगा, मुझे उसके लिए ऑब्जेक्ट क्रिएट करना पड़ेगा। लेकिन जो Static Function है उसे मैं स्कोप रेजोल्यूशन के साथ एक्सेस करूंगा। एक एग्जांपल के साथ समझते हैं। लेफ्ट साइड में मैंने एक क्लास क्रिएट की है, टेस्ट क्लास। यहाँ पे मेरे पास अगर आप देखें दो फंक्शन है, get data and show data. ये दोनों फंक्शन क्या हैं, they both are non-static function. लेकिन यहाँ पे दूसरी साइड में, राइट हैंड साइड में मेरे पास गेट डेटा और शो डेटा, ये दो फंक्शन तो है ही है, इसके साथ एक वॉइड गेट काउंट फंक्शन है जो कि मेरा Static Function है। वो कैसे पता चल रहा है कि इसके साथ मैंने स्टैटिक कीवर्ड लिखा है। तो यहाँ पे अगर मैं इस गेट काउंट की बात करूं तो गेट काउंट के अंदर मैं सिर्फ यहाँ पे अपने स्टैटिक वेरिएबल जो कि काउंट है इसे ही एक्सेस कर सकता हूं। तो इस गेट काउंट में मैं एक्स और वाई जो कि मेरे नॉन स्टैटिक वेरिएबल हैं इसे मैं बिल्कुल एक्सेस नहीं कर सकता। लेकिन दूसरी तरफ अगर मैं शो डेटा की बात करूं, शो डेटा क्या है मेरा, ये नॉन स्टैटिक फंक्शन है। तो ये नॉन स्टैटिक फंक्शन ये एक्स को भी एक्सेस कर पाएगा, वाई को भी एक्सेस कर पाएगा, क्योंकि ये दोनों भी नॉन स्टैटिक हैं। साथ ही साथ ये काउंट वेरिएबल जो कि स्टैटिक है उसको भी एक्सेस कर पाएगा। दैट मींस एक जो पहला पॉइंट है उसे आप ध्यान से देखें, यहाँ पे मैक्सिमम स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं। पहला पॉइंट एक बार फिर से देखते हैं कि नॉन स्टैटिक फंक्शन के थ्रू मैं स्टैटिक मेंबर और नॉन स्टैटिक मेंबर दोनों को ही एक्सेस कर सकता हूँ। लेकिन अगर मेरे पास किसी कोड में Static Function है तो Static Function सिर्फ और सिर्फ स्टैटिक मेंबर को ही एक्सेस कर, कर सकता है। तो यहाँ पे मैंने कुछ कोड ऑलरेडी लिखा हुआ है, क्लास एक क्रिएट की हुई है, क्लास का नाम टेस्ट है, मेंबर वेरिएबल जो कि मैंने वहां पे आपको शो किए थे, सेम मेंबर वेरिएबल है मेरे पास, तीन मेंबर वेरिएबल हैं एक्स, वाई और काउंट, जिसमें से एक्स और वाई मेरे नॉन स्टैटिक है, काउंट इज स्टैटिक, और स्टैटिक मेंबर को हमें क्लास के बाहर एक्सेस, क्लास के बाहर इनिशियलाइज करना पड़ता है, और मैंने यहाँ पे क्लास के बाहर मेरे स्टैटिक मेंबर को, स्टैटिक मेंबर वेरिएबल को स्कोप रेजोल्यूशन के साथ इनिशियलाइज किया हुआ है और उसकी इनिशियल वैल्यू क्या रखी है मैंने वन। और अगर मैं फंक्शंस की बात करूँ, get data function non static function, show data is a non static function, और एक मेरे पास Static Function है जिसका नाम मैंने रखा हुआ है गेट काउंट। तो इस गेट काउंट के अंदर मैं यहाँ पे अपने स्टैटिक मेंबर को एक्सेस करूंगा। गेट डेटा का कोड मैंने ऑलरेडी लिखा हुआ है, यहाँ पे कुछ ऐसा खास नहीं है कि मैं यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करूं, क्योंकि ऐसा कोड हमने ऑलरेडी अपने पिछले वीडियो में ऑलरेडी यूज किया हुआ है। शो डेटा के थ्रू मैं एक्स और वाई की वैल्यू को डिस्प्ले कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं चाहूँ तो काउंट को भी यूज कर सकता हूँ, लेकिन गेट काउंट की मैं बात करूँ तो गेट काउंट का मैंने यहाँ पे यूज किया सिर्फ अपने स्टैटिक वेरिएबल को एक्सेस करने के लिए। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ सी आउट, मैं यहाँ पे वैल्यू डिस्प्ले करता हूँ अपने स्टैटिक मेंबर वेरिएबल की, काउंट की, जिसका नाम भी काउंट है, और मैं यहाँ पे एंडर लिख देता हूँ। अब स्टूडेंट मेन के अंदर मैं जाके सबसे पहले अपनी क्लास के दो ऑब्जेक्ट क्रिएट करता हूँ, टेस्ट क्लास के T one and T two. मेरे ये दो ऑब्जेक्ट हैं। टी वन ऑब्जेक्ट के साथ मैं यहाँ पे कॉल करता हूँ गेट डेटा फंक्शन को। Get data function which required two argument, उसे मैं दो आर्गुमेंट पास कर देता हूँ, दोनों आर्गुमेंट इंटीजर टाइप की हैं। इसी तरह से मेरा जो सेकंड ऑब्जेक्ट है उसका नाम है टी टू, और इसके साथ मैं अपने बाकी दो वेरिएबल को भी वैल्यू पास कर देता हूँ। तो टी वन ऑब्जेक्ट के साथ मैंने गेट डेटा और इसी तरह से टी टू ऑब्जेक्ट के साथ मैंने गेट डेटा फंक्शन को कॉल किया। अब मैं यहाँ पे इन्हीं दो ऑब्जेक्ट के साथ अपने दूसरा, अ, non-static function जो कि शो डेटा है उसे कॉल करता हूँ, और उसके बाद मैं अपना कोड चलाकर देखता हूँ कि मेरा कोड यहाँ तक सही चल रहा है या नहीं। एंड then उसके बाद हम क्या करेंगे, अपने स्टैटिक मेंबर, Static Function, तो मेरा Static Function जो है उसका नाम है गेट काउंट, इसका यूज करेंगे। अभी इससे पहले मैं नॉर्मल कोड चलाकर देखता हूँ, कोड चलना चाहिए। टेन ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव थर्टी जो कि मेरे दो ऑब्जेक्ट की वैल्यू है वो यहाँ पर शो हो रही है। अब जो मेरा गेट काउंट फंक्शन है, गेट काउंट फंक्शन को मैं क्लास के बाहर कैसे एक्सेस करूंगा, उसे मैं एक्सेस करूंगा with the help of scope resolution operator. तो मैं यहाँ पे मेरा जो कि फंक्शन का नाम है गेट अंडरस्कोर काउंट, तो गेट अंडरस्कोर काउंट को जो कि क्लास के अंदर मैंने इनिशियलाइज किया हुआ है, इसे अगर मैं ऑब्जेक्ट के साथ कॉल करूं तो ऑब्जेक्ट के साथ कॉल ना करके it will be called through the scope resolution. तो स्कोप रेजोल्यूशन के साथ मुझे बताना पड़ेगा अपनी क्लास का नेम। क्लास का नेम है test, then I will write the scope resolution operator and through this I will be able to access my static function. Static function को यहाँ पे मैं कॉल करता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास काउंट की वैल्यू भी डिस्प्ले होगी। काउंट की वैल्यू यहाँ पर, तो मैं यहाँ पर काउंट वेरिएबल को लिखना भूल गया था। अभी हम कोड को फिर से रन करते हैं तो इट विल वर्क नाउ।
So there you can see T one object की वैल्यू 10, 20, 25, 30, लेकिन काउंट की वैल्यू, क्योंकि काउंट क्या है मेरा, it is a static variable. और स्टैटिक वेरिएबल मैंने क्या बोला था, they are not mapped with the object. तो इसकी वैल्यू बाय डिफॉल्ट क्या वैल्यू है, मैंने जो इनिशियलाइज की थी इसकी वैल्यू मैंने इनिशियलाइज की है 1। इसकी वैल्यू को अगर मैं 10 करूंगा तो इसकी वैल्यू सभी को 10 ही दिखेगी, राइट। सो इस तरह से हम Static Function को क्लास के बाहर स्कोप रेजोल्यूशन के साथ एक्सेस कर सकते हैं। तो अभी स्टूडेंट कई बार जब ये टॉपिक आपके पास वाइवा में पूछा जाता है या, अ, इस टॉपिक के ऊपर कोई क्वेश्चन आ जाता है, तो कई बार आपसे ये पूछा जाता है कि मुझे Static Function के अंदर, जो कि मेरा यहाँ पे गेट काउंट फंक्शन है, यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि एक्स और वाई को भी एक्सेस करना, तो क्या पॉसिबल है? तो अभी हम ये देखते हैं कि Static Function के थ्रू अगर मुझे एक्सेस करना है नॉन स्टैटिक मेंबर को, तो उसका सोल्यूशन क्या है। तो उसका सोल्यूशन क्या है कि मैं अपने गेट काउंट फंक्शन, जो कि मेरा Static Function है, इसे मैं ऑब्जेक्ट पास कर दूंगा एज ए रेफरेंस। तो मैं यहाँ पर जहाँ पे मैंने इनिशियलाइज किया है, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लिखता हूँ टेस्ट क्लास का एक रेफरेंस यहाँ पे क्रिएट करता हूँ, उसका नाम मैं रखता हूँ ओबीजे। तो सेम मैं यहाँ पर कोड अपना चेंज करूंगा जहाँ पे मैंने अपने फंक्शन को डिफाइन किया, राइट। तो अभी हम क्या करते हैं, मेरे पास टी वन में गेट डेटा, टी टू के अंदर गेट डेटा, तो शो डेटा के थ्रू जहां पे मैं एक्स और वाई की वैल्यू को डिस्प्ले कर रहा था, तो मैं शो डेटा के साथ ना करके मैं क्या करूंगा कि गेट काउंट के अंदर ही ये सारा कोड मैं गेट काउंट के अंदर ही कट करके यहां से वहां पे पेश करता हूं। तो लेकिन मुझे कोड में कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे। वो चेंजेस क्या हैं, तो आप पहले ये देखें कि जब मैं गेट काउंट को कॉल करूंगा, गेट काउंट को कॉल करते हुए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे उसे मैं ऑब्जेक्ट पास करूंगा। तो मैंने क्या ऑब्जेक्ट पास किया, टी वन। सो टी वन का यहाँ पे वो एज ए रेफरेंस पास होकर किसके पास गया, ओबीजे के पास। That means it's a, it is a alias of T one object. So that means यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा, जहां पे मुझे टी वन ऑब्जेक्ट के एक्स की, एक्स की वैल्यू को डिस्प्ले करना है। So here I will write obj dot x and similarly here I will write obj dot y. तो इसका मतलब क्या है, पहले हम इसे एक बार रन करते हैं, उसके बाद फिर समझते हैं। तो देखिए आप, मैंने अपने Static Function, Static Function क्या है, गेट काउंट, तो गेट काउंट के थ्रू भी मैंने अपनी नॉन स्टैटिक वैल्यू को यहाँ पे एक्सेस कर लिया। कैसे किया कि अगर आप देखें फंक्शन को ध्यान से, इस फंक्शन को मैंने क्या रखा हुआ है, इस फंक्शन के अंदर अगर जो आर्गुमेंट है वो क्या है, it is a reference of the class. और जब मैं गेट काउंट फंक्शन को कॉल कर रहा हूं, कॉल करते उसे मैं क्या पास कर रहा हूँ, अपनी क्लास का एक ऑब्जेक्ट। कौन सा ऑब्जेक्ट पास किया, टी वन। तो टी वन ऑब्जेक्ट जो है उसका एक रेफरेंस क्रिएट हुआ ओबीजे, और जब मैं लिखता हूँ ओबीजे डॉट एक्स, तो OBJ dot X because OBJ is referring to the data of T one object, तो इस तरह से मैं एक्स की वैल्यू को यहाँ पे Static Function में भी एक्सेस कर पा रहा हूँ। तो इसी तरह से अगर मैं यहाँ पे टेस्ट के साथ स्कोप रेजोल्यूशन के साथ गेट काउंट फंक्शन को नेक्स्ट लाइन में कॉल करते हुए यहाँ पे मैं टी वन ऑब्जेक्ट पास करता हूँ, तो अब नेक्स्ट टाइम में ये टी टू ऑब्जेक्ट का डाटा भी मुझे शो करेगा। इसे रन करते हैं हम, तो रन कर कर अगर हम देखेंगे टी वन ऑब्जेक्ट का डाटा, ये मेरा टी वन ऑब्जेक्ट का data, this is count, count क्योंकि मेरा नॉन स्टैटिक है उसकी वैल्यू वन। उसके बाद मेरा टी टू ऑब्जेक्ट का डाटा जो थी जिसकी वैल्यू थी ट्वेंटी फाइव एंड थर्टी, और काउंट की वैल्यू अगेन क्योंकि वो मेरा स्टैटिक वेरिएबल है और static variable are not mapped with the object, right. तो उसकी वैल्यू सभी को एक जैसी ही दिखेगी। अगर उसकी वैल्यू वन है सबको वन दिखेगी, उसकी वैल्यू टेन है तो सबको टेन दिखेगी, राइट। तो स्टूडेंट आज के इस वीडियो में हमने देखा Static Function और non-static function में क्या डिफरेंस है, और हमने ये देखा कि Static Function के थ्रू हम सिर्फ स्टैटिक वेरिएबल को ही एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन अगर किसी सिनेरियो में आपको ये पूछा जाता है कि Static Function के साथ मुझे नॉन स्टैटिक मेंबर को भी एक्सेस कर सकते हैं या नहीं, so this is the solution कि हम Static Function में नॉन स्टैटिक मेंबर को भी एक्सेस कर सकते हैं। So I hope you like my video. So thank you student, thank you for watching my channel.